हरे कृष्णा फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ palak panner ke kofte। ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो पालक को मैंने पहले धो लिया था, फिर साफ़ करके मैंने छन्नी में रख दिया था इसको। और क्या कहते हैं, फिर इसके बाद मैंने इसको बारीक बारीक काट लिया और मैंने ले लिया है 200 ग्राम पनीर। पनीर को मैंने कर दिया है कद्दूकस। अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ एक cup besan और बेसन के साथ साथ मैं इसमें डाल दूँगी एक छोटा सा मैंने प्याज काट लिया था, उसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। अगर आप हरी मिर्च खाते हैं तो आप डालें, नहीं तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। और नमक थोड़ा सा कम डालूँगी क्योंकि आगे भी सब्ज़ी में नमक पड़ेगा तो थोड़ा सा ही नमक डाला है मैंने। इसमें थोड़ी सी haldi डालूँगी। इसमें मसाले जो हैं बहुत थोड़े थोड़े से डालने हैं क्योंकि इसका बस सिर्फ बॉल्स बनाने हैं, तो मसाले भी कम ही होने चाहिए क्योंकि आगे भी सब्ज़ी में मसाले पड़ेंगे, इसलिए थोड़ा कम डालना है। और lal mirch भी थोड़ी सी डाली है मैंने। और इसमें बिल्कुल भी पानी आपने नहीं डालना है। इस डो को ऐसे ही तैयार कीजिएगा, आपके बहुत अच्छे से बाइंड बन जाएंगे। इसको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है इसमें। और क्या कहते हैं, मैंने हल्का सा ऑयल ग्रीस कर लिया। अब इसको आप ओवल शेप में या बॉल शेप में इसको और आप आराम से इसको बना सकते हैं। और ये जो बॉल्स बन रहे हैं ये शाम को जैसे इवनिंग स्नैक के तौर पे भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं, खा सकते हैं, अच्छा लगता है ये। और अब इसको मैंने फ्राई पैन चढ़ा दिया है, इसको मैं करूँगी शैलो फ्राई। आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और इसको मैंने जो आँच है वो बिल्कुल स्लो रखी है तक क्योंकि ये धीरे धीरे ही पकेगा, नहीं तो ये अंदर से बिल्कुल कच्चे रह जाएंगे। और मैं धीरे धीरे सारे इसमें बॉल्स डाल दूँगी। और इसको तुरंत इसको पलटना नहीं है, छेड़ना नहीं है बिल्कुल भी। थोड़ी देर के लिए इसको ऐसी बॉल्स को छोड़ देना है पाँच दस मिनट के लिए। फिर उसके बाद इनको धीरे धीरे अलट पलट करना है, नहीं तो ये बॉल्स जो है ये बहुत ही सॉफ्ट है, ये टूट जाएंगे। तो थोड़ी देर छोड़ने के बाद फिर मैं इसको देखो चम्मच से आराम से अपने हल्के हल्के हाथों से पलट रही हूँ। अभी देखिए थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन कलर में आ गए हैं, इनका जो कलर है वो ब्राउन हो जाएगा। फिर आराम से इसको निकालना है। अब मैं इस पर चढ़ा रही हूँ फ्राई पैन। फ्राई पैन में मैंने डाला है एक बड़ा प्याज, थोड़ा सा मैंने इसमें नारियल का जो है सूखा जो नारियल होता है वो इसमें डाल रही हूँ, थोड़े से काजू डाल रही हूँ, थोड़ी सी मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं वो डाल रही हूँ और दो तीन हरी मिर्च ली हैं। इनको मैं थोड़ा सा फ्राई करूँगी। फ्राई करने के साथ साथ मैं इसमें डालूँगी दो बड़े टमाटर। टमाटर डालने के बाद थोड़ा सा इसको मीडियम आंच पे इसको थोड़ा सा पकाना है और ढक के, ताकि ये थोड़े टमाटर जो हैं वो सॉफ्ट हो जाए। और टमाटर जब सॉफ्ट हो जाएंगे तो आप इसको अलग से एक प्लेट में निकाल देना है। प्लेट में निकालने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए हम इसको ऐसे ही नॉर्मल टेम्परेचर आने तक इसको ऐसे ही छोड़ देना है, ताकि मिक्सी में आराम से पीस जाए। गर्म नहीं बिल्कुल भी पीसना है, ठंडा होने के बाद ही पीसना है। जो इसका जो पेस्ट होता है उसी से सब्ज़ी का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। तो बिल्कुल भी इसको मिक्सी में गर्म बिल्कुल भी ना डालें, ठंडा होने पे ही डालना है। और ये देखिए मैं मिक्सी में ठंडा होने पे इसका पेस्ट बना रही हूँ। और क्या कहते हैं, इसका जो मिक्सचर जो है ये इसी से ही बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। जो इसमें जो हमने नारियल डाला है उससे बहुत ही टेस्ट आता है। ये देखिए पेस्ट इसका रेडी हो गया है। अब मैं ले लूँगी कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाला है mustard oil एक दो बड़े चम्मच करीब है ये mustard oil. अब इसमें डालूँगी मैं एक पिंच हींग। हींग के साथ साथ मैं इसमें डाल दूँगी एक badi elachi और क्या कहते हैं तेज़ पत्ता डाल दूँगी साथ साथ। इसमें एक खड़ी साबुत lal mirch डाल दूँगी और इसमें डाल दूँगी दालचीनी। दालचीनी के साथ साथ डाल दूँगी जीरा और क्या कहते हैं थोड़ी सी haldi डाल दूँगी और गैस एकदम स्लो रखनी है क्योंकि मसाले जलने का डर रहता है। तो इसमें थोड़ी सी डालूँगी kashmiri lal mirch जिससे अच्छा कलर आता है। और ये जो मैंने क्या कहते हैं मिक्सी में जो इसका पेस्ट तैयार किया है, उस पेस्ट को मैं आराम से कढ़ाई में डाल दूँगी। और देखिए कितना सुंदर सा कलर आ रहा है इसका। और इसको धीमे आंच में ही मैं इसको पकाऊँगी। अब इसमें डालूँगी बेसिक से मसाले, एक बड़ा चम्मच धनिया, एक बड़ा चम्मच garam masala डालूँगी और साथ में डाल दूँगी इसमें lal mirch, क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसमें हरी मिर्च पहले ही डाल रखी थी, इसलिए lal mirch ज़्यादा नहीं डालनी है, थोड़ी सी जैसे आप खाते हैं। अगर मिर्च तेज़ पसंद करते हैं तो आप तेज़ डाल सकते हैं, आप जैसी मिर्च पसंद करते हैं वैसे आप तेज़ डालिए। और अब मैंने जो मिक्सी में जो पीसा था उसका पेस्ट, उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और क्या कहते हैं इसको मीडियम आंच में मैं इसको पकाऊंगी। अब इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा जो भी आप स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक डालिए और नमक डालने के साथ साथ इसको मैं थोड़ी देर इसको मैं ढक दूँगी ताकि जो इसका ऑयल है वो सेपरेट हो जाए। पर अभी मेरा थोड़ा देखिए अभी थोड़ा सा रहता है, अभी देखिए मैं थोड़ा सा और इसको पकाऊंगी क्योंकि इसका जो मसाला है अगर वही अच्छे से पकेगा नहीं तो इसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। इसको मसाले को बहुत मीडियम आंच में पकाना है। और क्या कहते हैं फिर देखिए अभी मेरा ये जो ऑयल है एकदम एकदम सेपरेट हो गया है, तो यानी कि मेरा मसाला जो है बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। और ये देखिए अब थोड़ा सा हल्का हल्का नीचे से मैं आराम से रही हूँ, आपको दिख रहा होगा मसाला मेरा कितना अच्छा से रेडी हुआ है, कलर कितना अच्छा आया हुआ है इसका। अब इसमें मैं डालूँगी गर्म पानी, क्योंकि जो हमारा जो मसाले का जो टेम्परेचर है वो एकदम इक्वल हो जाए, नहीं तो अगर ठंडा पानी डालने से भी सब्ज़ी का स्वाद जो है बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता है। इसमें मैं डाल दूँगी जैसी आपको ग्रेवी पसंद है, आपको थिक पसंद है या पतली पसंद है, जैसी भी है पतली या मोटी जैसी भी ग्रेवी पसंद है आप उसके अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो जो kofte हैं वो भी पानी थोड़ा सा एब्जॉर्ब करते हैं, तो इसमें थोड़ा सा पानी आप मैं कहूँगी थोड़ा सा थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालिएगा। और इसे करीब मैंने दो गिलास के करीब मैंने पानी लिया है। अब इस पानी को मैं मीडियम आंच में इसको पकने दूँगी। और ये देखिए मेरा थोड़ा थोड़ा सा अच्छे से पकने लग गया है ग्रेवी को। थोड़ी देर मैं इसको और पकाऊंगी पाँच दस मिनट। देखिए अब इसके अंदर डाल दूँगी मैं हरा धनिया। हरा धनिया मैं कहूँगी लास्ट में डालने के बजाय आपका जब मसाला आपका तैयार है, ग्रेवी तक पक रही होती है उसी टाइम आप हरा धनिया डालेंगे तो आपकी जो इसका जो स्वाद है वो बहुत ही अच्छा आता है। अब इसको मैं थोड़ी देर और पाँच दस मिनट के लिए पकाने के लिए छोड़ दूँगी। और ये देखिए मेरा इसमें हरा धनिया का भी जो फ्लेवर है वो बिल्कुल अच्छे से आ गया है। हरा धनिया आप लास्ट में बजाय आप बीच में डाल दीजिए। अब ये देखिए मैं इसके अंदर डाल दूँगी धीरे धीरे kofte.
कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट हैं, इसलिए मैं बहुत ही आराम से डालूँगी और इसको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। इसको मैं अब कोफ्ते को सारे डाल करके मैं इसको पाँच दस मिनट के लिए, सिर्फ हार्डली पाँच दस मिनट के लिए थोड़ी देर ढक दूँगी ताकि इसके अंदर एक छोटी थोड़ी देर उबाल आ जाए। और ये देखिए मेरे क्या कहते हैं कोफ्ते हो गए हैं एकदम रेडी। देखिए कितने अच्छे से इसका कलर आया है। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। इसको रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए और ये बहुत स्वाद और बहुत अच्छे बनते हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरा चैनल, मेरा ये वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you, bye.